नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel physical education point में। दोस्तों आज की वीडियो फिर मैं लेकर आ गया हूं जिसमें से कि आपके दो नंबर पक्के होंगे। दोस्तों दो प्रश्न हर हाल में आपको यूपी टीजीटी या डीएसएसबी या केवीएस एनवीएस या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। Physical Education Point चैनल पर आपका स्वागत है। यदि चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके दो नंबर पक्के होने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं track and field इवेंट आपने एथलेटिक्स में पढ़े हैं, लेकिन साथ ही साथ आपको मालूम होना चाहिए कि एक Combined events भी होता है। दोस्तों Combined events का मतलब होता है कि एक ऐसी प्रतियोगिता जो दो दिनों तक चलती है, उसमें कुछ ट्रैक इवेंट होते हैं, कुछ फील्ड इवेंट होते हैं, इसलिए उन्हें Combined events के नाम से जानते हैं। दोस्तों आपको मालूम होगा कि जो पुरुषों के लिए यानी मेंस के लिए डेकाथलॉन होता है और महिलाओं के लिए हेप्टाथलॉन होता है। सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि जो डेकाथलॉन है वो दो दिनों की प्रतियोगिता है और जो हेप्टाथलॉन है वो भी दो दिनों की प्रतियोगिता है। डेकाथलॉन में दस इवेंट होते हैं और जो हेप्टाथलॉन में सात इवेंट होते हैं। अब दोस्तों मैं देखता हूं कि आप सभी लोग इसकी ट्रिक बनाए हैं। दोस्तों आपको ट्रिक बनाने की कोई नीड नहीं है। आज मैं आपको ऐसे लर्न करा दूंगा डेकाथलॉन इवेंट जो आप कभी ज़िंदगी में नहीं भूल पाएंगे। दोस्तों आप कोई नई ट्रिक याद करिए, बस आप इस वीडियो को देख लीजिए, आपके दो नंबर पक्के हो जाएंगे। अब बात करते हैं सबसे पहले डेकाथलॉन इवेंट में। दोस्तों डेकाथलॉन पुरुषों में होता है, दो दिन की प्रतियोगिता होती है जिसमें दस इवेंट होते हैं। सबसे पहले आपको ट्रैक और फील्ड इवेंट में डिवाइड करना है। आपको बता दें जो हमारे ट्रैक इवेंट हैं वो चार होते हैं, फील्ड इवेंट हमारे छः होते हैं। अब सबसे जो पहला दिन होता है, पहले दिन में आपको याद रखना है जो स्टार्टिंग होगी वो हमारी ट्रैक इवेंट से होगी, जो फिनिश होगा वो जो लास्ट इवेंट होगा वो भी हमारा ट्रैक इवेंट से होगा। जिसमें से पहले दिन में दो रनिंग हो जाएंगी, एक हंड्रेड मीटर और एक फोर हंड्रेड मीटर। यानी स्टार्टिंग में सौ मीटर से स्टार्ट होगा और चार सौ मीटर से एंडिंग होगी। दो इवेंट पहले दिन आपके हो गए ट्रैक के। अब इसके बाद दो दिन आपके जंपिंग इवेंट होंगे और एक थ्रोइंग इवेंट होगा। जंपिंग इवेंट में आप यहाँ पर देख पा सकते हैं कि लॉन्ग जंप और हाई जंप, लॉन्ग जंप और हाई जंप के बीच में आपका एक थ्रोइंग इवेंट है जिसे बोलते हैं शॉर्ट पट। तो इस प्रकार पहले दिन में पांच इवेंट होते हैं। पहला hundred metre running, long jump, shot put, high jump, चार सौ मीटर रनिंग। अब बात करते हैं सेकंड डे की। दूसरे दिन क्या होता है? दूसरे दिन भी यही रणनीति होती है। जो दो ट्रैक इवेंट बचते हैं, एक सौ दस मीटर हैडल और पंद्रह सौ मीटर। एक सौ दस मीटर हैडल्स को पहले हम लोग स्टार्टिंग में कराते हैं सेकंड डे के, और जो लास्ट इवेंट है वो पंद्रह सौ मीटर रनिंग है। अधिकतर परीक्षाओं में पूछा गया है डेकाथलॉन का अंतिम इवेंट कौन सा है, तो आपको याद रखना है पंद्रह सौ मीटर। अब दोस्तों यहाँ पर उल्टा है, यहाँ पर आपको दो दिख रहे होंगे थ्रोइंग इवेंट और एक दिख रहा होगा जंपिंग इवेंट। तो याद रखिएगा सेकंड डे दो थ्रोइंग इवेंट के बीच में एक जंपिंग इवेंट होता है, पहला डिस्कस और दूसरा जेवलिन, इसके बीच में आपको पोल वाल्ट मिलेगा देखने को। तो दोस्तों आप जैसा कि देख पा रहे हैं कि पहले दिन 100 metre long jump, shot put, high jump, 400 metre running. इसके बाद सेकेंड डे 110 metre hurdles, discus throw, pole vault, javelin throw, 1500 metre. अब बात करते हैं दोस्तों महिलाओं की, यानी जो हेप्टाथलॉन होता है वो महिलाओं के लिए है। इसमें सात इवेंट होते हैं। इसमें पहले दिन चार इवेंट होते हैं, दूसरे दिन तीन इवेंट होते हैं। अब दोस्तों पहले दिन कितने इवेंट होते हैं, ट्रैक इवेंट कितने हैं, फील्ड इवेंट कितने हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। पहले दिन जो हमारे ट्रैक इवेंट है वो मात्र दो हैं। Hundred metre hurdles first event है पहले दिन का और 200 मीटर रनिंग लास्ट इवेंट है पहले दिन का। इसके बीच में एक हमारा थ्रोइंग इवेंट, एक जंपिंग इवेंट, याद रखिएगा, जिसमें से कि हाई जंप हमारी पहले है और शॉर्ट पुट बाद में है। इस प्रकार जो उनका क्रम है, hundred metre hurdles, high jump, shot put, 200 metre running. अब दोस्तों जो हमारा सेकेंड डे है उसमें बचते हैं तीन इवेंट। तीन इवेंट में दोस्तों आपको याद रखना है कि जो हमारा हाई जंप था पहले दिन हुआ, तो इसके बाद क्या बचा, लॉन्ग जंप। तो हमारा दूसरे दिन क्या बचेगा, लॉन्ग जंप। इसके बाद जो हमारा दूसरे दिन का सेकंड लास्ट इवेंट है वो जेवलिन थ्रो, याद रखिएगा। इसके बाद जो लास्ट इवेंट है 800 मीटर रनिंग। आप देख सकते हैं कि जो हमारा पुरुषों के लिए डेकाथलॉन था उसमें जो अंतिम इवेंट है 1500 है और जो हेप्टाथलॉन का जो अंतिम इवेंट है वो 800 मीटर है। दोस्तों मैं आपको एक क्वेश्चन बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन आपके टीजीटी 2022 में आने की 100% संभावना है। दो इवेंट ऐसे कौन से हैं हेप्टाथलॉन डेकाथलॉन में जो अंतिम दिन होते हैं, लास्ट इवेंट। तो दूसरे दिन का जो लास्ट इवेंट है वो डेकाथलॉन का है 1500 मीटर और जो हेप्टाथलॉन का है वो 800 मीटर। याद रखिएगा दोस्तों, डेकाथलॉन पुरुषों के लिए है और हेप्टाथलॉन महिलाओं के लिए इवेंट होता है। ये एथलेटिक्स का Combined events है, दो दिन इसकी प्रतियोगिताएं होती हैं। आई होप आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Take care, bye.